और अब बात पाकिस्तान वाले प्यार की। पाकिस्तानी महिला महविश और राजस्थानी युवक Rehman की लव स्टोरी में नया ट्विस्ट आ गया है। Rehman की पहली पत्नी फरीदा बानो ने उसके खिलाफ हनुमानगढ़ के भादरा में केस दर्ज कराया है। फरीदा बानो ने Rehman पर उसे तीन तलाक देकर पाकिस्तानी लड़की से निकाह करने का केस दर्ज कराया है। इसके साथ ही उसने पति Rehman और ससुराल पक्ष पर दहेज के लिए प्रताड़ित करने के भी आरोप लगाए हैं।
पीट करते थे, पैसे की डिमांड करते थे, इतने मंगाओ तेरे पापा से
अच्छा,
वरना मारेंगे तेरे को।
उस समय विदेश में रहता था क्या?
हाँ जी।
उस समय भी?
छुट्टी आते थे तब तंग करते थे यहाँ, फिर वहाँ ज़रूरत होती थी ना पैसे की तो बोलते यहाँ, फिर अपने भाई से और अपनी माँ से तंग करवाते थे।
अच्छा अच्छा, तो आपकी एक लड़की है एक लड़का है क्यों?
जी।
आप हमारे साथ फरीदा के पिता हैं,
जी, मेरा नाम अयूब खान है।
बताइए फरीदा, आप जी, आप कुछ कहना चाहेंगे सरकार से या लोगों से, समाज से?
जी सर, जी सर, मेरा कहना यही है कि मुझे मेरे बच्चों का, मेरे बेटे का हक चाहिए।
हाँ।
मेरे बच्चों का, मेरे बेटे का हक चाहिए।
हम्म।
सरकार से निवेदन है मेरी कि ये जो मामला चल रहा है, जो पाकिस्तान से लड़कियां आती है, शादी करती है, एक दूसरी लड़की की ज़िंदगी बर्बाद करी आप।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं सरकार से गुजारिश करता हूँ कि इसके लिए कोई न कोई हल निकाले ताकि दूसरे बच्चे की ज़िंदगी ख़राब ना हो। जैसे मेरे बच्चे की ज़िंदगी ख़राब हुई है, वैसे किसी दूसरी लड़की की ज़िंदगी ख़राब ना हो। ऐसा कानून निकाले ताकि क्या है, कोई पाकिस्तान से या पाकिस्तान का तो माहौल ख़राब हो रहा है, पाकिस्तान से जो लड़के आ रही हैं वो यही काम कर रही है।
हम्म।
एक नहीं काफ़ी केस हो रहे हैं। मेरी सरकार से निवेदन है कि कोई ऐसे कानून निकाले इनके लिए कि ये अपने बच्चों की ज़िंदगी ख़राब ना करें।
बस ठीक है।
एक मशहूर शेर है, ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। पाकिस्तान के लाहौर की रहने वाली महविश को प्यार की कशिश हिंदुस्तान तक ले आई। दो बच्चों की मां महविश Churu के पीतीसर गांव के Rehman को दिल दे बैठी। पहले फोन पर प्यार हुआ और साल दो हज़ार बाईस में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एक दूसरे से निकाह कर लिया। Rehman भी दो बच्चों का पिता है, लेकिन पत्नी से अनबन के चलते दोनों अलग रहते हैं। महविश के ससुराल वाले उसे वाघा बॉर्डर से लेकर रतन नगर थाने पहुंचे, जहां पाकिस्तान की इस दुल्हन से पूछताछ कर दस्तावेजों की जांच की जा रही है।
पे हमारी मुलाकात हुई थी दो हज़ार बाईस में, हमने शादी की है। तो दो हज़ार तेईस में मैं उम्रे पे गई थी सऊदीया में, फिर उधर जाके मौलवी ने निकाह पढ़ाया था हमारा। इंडिया में अपने ससुराल वालों के पास आई हूँ। मैं पाकिस्तान में रहती हूँ, Rehman के साथ नहीं रहती।
हम्म। तो कभी मिले भी नहीं Rehman से?
मिली हूँ सऊदीया, बताया सऊदीया उम्रे पे गई हूँ, एक महीने के लिए गई थी, उनके पास रही हूँ।
कितने दिन? एक महीने तक साथ रही थी।
जी।
और फिर आपका यहाँ आने के लिए मन कैसे बना?
मैं अपने ससुराल वालों को मिलना चाह रही थी, इसी
हम्म। वहाँ से वहाँ से इस्लामाबाद से कैसे आए आप?
तो उन तो बोलन दे।
वाघा बॉर्डर से आई हूँ।
हम्म, कब चले थे?
अभी पैंतालीस दिन का वीज़ा है मेरा।
बकौल महविश, वो जब दो साल की थी तब उसकी मां चल बसी। वो जब बारह साल की हुई तब पिता का इंतकाल हो गया। दस साल से ब्यूटी पार्लर में काम कर गुजारा कर रही थी। साल दो हज़ार छह में खुर्रम शहजाद नाम के शख्स से शादी हुई, जिससे बारह और सात साल के दो बच्चे हैं। महविश की माने तो साल दो हज़ार अठारह में पति से तलाक होने के बाद वो बिल्कुल अकेली रह गई और फिर उसकी जिंदगी में रहमान की एंट्री हुई। साल दो हज़ार बीस में I M O पर दोनों की जान पहचान हुई। दोनों एक दूसरे से फोन पर लंबी बात करने लगे और फिर एक दिन दोनों ने फोन पर ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए निकाह कर लिया। हालांकि News eighteen के पास इस बात के कोई सबूत नहीं है।
पासपोर्ट और वीज़ा है और उसी वीज़े पर आई है, पैंतालीस दिन का वीज़ा पित्ती सर।
हम्म। और किस तरह की हिदायत दी गई है इनके परिजनों को?
परिजनों की ये हिदायत दी गई है कि आप कहीं भी रेस्ट्रिक्टेड प्लेस पे नहीं जाओगे और चौबीस घंटे में ये कि आप था, थाने पर वो के जरिए मोबाइल सूचना दोगे।
हम्म। तो ये लड़की क्यों आई है, किससे शादी की है इसने?
ये रहमान से शादी की है
हम्म।
और उसके यहाँ पर क्या है कि अपने ससुराल आई है।
महविश की जिंदगी के खालीपन को रहमान ने भरने का काम किया और रहमान की तन्हाइयों में महविश सरगम बनकर आई। दोनों का प्यार परवान चढ़ा। महविश की माने तो अपने बहन और बहनोई से बातचीत कर उसने रहमान को शादी के लिए प्रपोज किया, जिसके तीन दिन बाद साल दो हज़ार बाईस में महविश ने रहमान से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए शादी कर ली। फिलहाल रहमान कुवैत में ट्रांसपोर्ट का व्यवसाय कर रहा है। साल दो हज़ार तेईस में महविश उमरा गई, जहां रहमान भी पहुंच गया और दोनों ने मक्का में निकाह किया।
Mehwish नाम की लड़की है, पाकिस्तान की रहने वाली है और ये भी शादीशुदा और रहमान भी शादीशुदा है और इसके भी एक बच्चा, रहमान के भी दो बच्चे हैं। इनका डिस्प्यूट, रहमान का और उसकी बीवी का जो डिस्प्यूट था उसके चलते इसने और दो हज़ार बाईस में इनका और फ़ोन पे इनका विवाह हुआ है पाकिस्तान के किसी शहर में और ये कुवैत में रहता है।
हम्म।
उसके बाद में भारत सरकार में इसने अप्लाई की और भारत सरकार ने इसका वीज़ा इशू किया है और वीज़ा लगा के ये लीगल तरीके से बाघा बॉर्डर से कल आई। तो मेरे परिवार का मामला है, तो इन लोगों ने मेरे को कहा तो मैं अपनी गाड़ी लेके वहाँ से इस बच्ची को रिसीव करके, हम लोग परिवार के दस पाँच लोग गए थे, उस बच्ची को रिसीव करके हम यहाँ ला के थाने में इसकी तस्दीक करवा रहे हैं। तस्दीक के बाद हम गाँव लेके जाएंगे।
पीतीसर का रहमान कुवैत में ट्रांसपोर्ट का काम करता है। उसका छोटा भाई सलीम गांव में ही रहता है, जबकि पिता अली शेर खेती करते हैं। रहमान की शादी साल दो हज़ार ग्यारह में भादरा के फरीदा के साथ हुई। रहमान के दो बच्चे हैं। शादी के बाद रहमान की अपनी पत्नी से अनबन हो गई। फिलहाल फरीदा अपने पीहर भादरा में रह रही है।
परिवार को भी इस निकाह का पता साल दो हज़ार तेईस में चला, जब दोनों ने सोशल मीडिया पर अपनी फोटो शेयर की। बहरहाल महविश पैंतालीस दिन के टूरिस्ट वीजा पर भारत आई है। सरहद पर खड़े ससुराल के लोग उसे निजी वाहन से लेकर रवाना हुए और फिर सरदार शहर में एक रात रुककर उसे गांव पीतीसर ले आए। लेकिन वो जब तक हिंदुस्तान की सरजमीन पर है, लोगों के मन में कई सवाल हैं। सवाल ये है कि आखिर महविश दो बच्चों के पिता से शादी करने को तैयार क्यों हुई? दूसरा ये कि जब उसका पति कुवैत में है तो उसे हिंदुस्तान आने की जरूरत क्यों पड़ी? महविश के भी दो बच्चे हैं, वो किसके पास है? News18 Rajasthan के लिए Churu से मनोज शर्मा की रिपोर्ट।
और रुक करेंगे इस बीच दौसा से मिल रही सबसे बड़ी खबर का। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को धमकी देने के मामले को लेकर इस वक्त का बड़ा अपडेट आपको बता दें, जेल परिसर के अंदर मोबाइल मिले हैं। जी हां, मोबाइल लगातार इसे लेकर सर्च ऑपरेशन जारी है और जब सर्च ऑपरेशन किया गया मोबाइल ढूंढने के दौरान अजीबो गरीब घटनाक्रम हुआ। जेल परिसर में जमा बारिश के पानी में पॉलिथीन में कुछ पैकेट्स मिले। बारिश के भरे पानी से पॉलिथीन के पैकेट खोले गए तो इनमें से मोबाइल फोन निकले हैं। कुछ बारिश के जमा पानी में मोबाइल फोन मिले। कैदियों की बैरक से चार्जर भी बरामद हुए हैं। लालसोट के एस पी कैदी नीमो से पूछताछ में जुटे हुए हैं। नीमो रेप के मामले में जेल में बंद है, लेकिन जेल के अंदर से ही उसने मोबाइल फोन के जरिए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को जान से मारने की धमकी दी। विशेष केंद्रीय कारागृह श्यालावास में अब तक दस मोबाइल फोन मिल चुके हैं। इधर लालसोट के एस पी लोकेश सोनवाल सी एम को धमकी देने वाले कैदी नीमो से पूछताछ में जुटे हैं। दार्जिलिंग निवासी कैदी नीमो रेप के मामले में सेंट्रल जेल श्यालावास में बंद है। जेल प्रशासन पर भी कई गंभीर आरोप लग रहे हैं, कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि अब तक जांच में दस मोबाइल फोन मिल चुके हैं, चार्जर्स भी मिले हैं।